एक Prison Guard चो Death Row के Prisoners को Execute करता है उसने ऐसे ही एक Prisoner का Execution किया और उसके बाद वो उसकी Wife से ही मिलता है अब आगे क्या होगा या हम इस Movie में देखेंगे Hello Friends, आज मैं आपको Monsters Ball ये 2001 की एक Hollywood Movie explain करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर देजेगा बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है Movie स्टार्ट होती है और हम हमारे main character Hank को देखते है उसे राद में नीन नहीं आती तो हमेंशा एक जगा पर जाकर वो आईस्क्रीम खाता है इसी के parallel में हम उसके बेटे को देखते है जिसका नाम में Sonny Sonny एक मॉटेल पर आया हुआ था वही पर एक sex worker के साथ वो intimate हो जाता है उसे को डिनर के लिए बूच रहा था डेट पर लेकर जाना चाहता था पर उसे मना कर देती है Hank के घर पर उसके old father भी है एक दिन जब वे breakfast कर रहे थे तो इनके garden में कुछ black लड़के थे Hank और उसके father को black logo से सक्त नफरत थी उन्हें अपने property से निकालने के लिए Hank directly gun ही लेकर गया actual में लड़के sony की friends थे sony भी देखता है तो अपने father को रोक लेता है Hank ने warning दी कि दोनों मुझे कभी भी दिखने नहीं चाहिए Hank एक prison guard है death रोके कईदियों को execution करने का काम उसका होता है जब वो अपने काम पर जा रहा था तो इन दोनों लड़कों ने अपने father को का और यह उससे मिलने के लिए आए father गुसा थे, वो Hank से कहते मेरे लड़के किसी को भी हाम नहीं कर सकते तुमें गण निकालने की कोई भी जरूरत नहीं थी अगर तुम गुसा थे, तो मेरे पास आ सकते थे वो उससे कभी भी fight करने के लिए ready है Hank कहता, इन दोनों को मेरी property से दूर रगना बस मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए अब एक दो दिनों में Hank और उसके team एक prisoner को execute करने वाले थे यहां हम देखते है, Hank के साथ उसका बेटा सौनी भी काम करता है यहां practice करते हुए, सौनी ने कुछ गलती की थी Hank उसे कहता है, इस तरीके की गलती नहीं चलेगी हम सब लोगों को बहुती perfect काम करना पड़ता है सौनी first time किसी prisoner को execute करने वाला था शायद इसी वज़े से nervous होका इसलिए Hank उसे कहता है, कि यह सिर्फ एक job है इसे जादा seriously मत लेना नेकसिन में उस prisoner से मिलने के लिए उसकी family आई हुई थी उसका बेटा और एक wife है wife का नाम है Letesia यह prisoner बहुत अच्छे drawings बनाता था यह अपने बेटे को उसने दिखा है कहा कि आज के बाद तुम मुझे मिल नहीं सकते बेटा बुछता है कि ऐसा क्यों prisoner ने कहा कि मैं एक अच्छा आदमी नहीं हूँ जो drawing के talent prisoner में थे वो ही उसके बेटे में भी है वो भी बहुत अच्छे से drawing करता है स्कूल की मैगजिन में भी उसका drawing आने वाला था prisoner को सुनकर बहुत अच्छा लगा वो उससे कहता है मुझे में जो भी गलत है वो तुमारा नहीं तुम सिर्फ मेरा best part हो फिर उसे ने लटीशिया से बात की उसे sorry कहा पिछले 12 सालों से ये prison and murder की इलजाम में जेल में था लटीशिया को हर week अपने बेटे को लेकर आना पड़ता था उसे बुरा तो लगता है पर इन सब से वो तंग आ चुकी थी और finally उसके execution का day आया उसे मरने से पहले drawing करनी थी उसके पास sony और hanky थे तो उनकी drawing वो बनाता है उसकी वीच थी कि लास्ट टाइम अपने बेटे से वो phone पर बात कर पाए पर prison के officer ये मना करते है घर पर लटीशिया और उसका बेटा इस phone call का wait करे थे लटीशिया भी आज बहुत disturbed थी उसने देखा कि उसका बेटा चुप चुप कर चॉक्लेट खा रहा था उससे बहुत मारती है क्योंकि वो अबिस हो चुका था वो अपने बेटे को feet देखना चाती थी जब prisoner को ले जाया जा रहा था तब अचानक से sony को उल्टी आके prisoner का execution हुआ पर हैंक सौनी पर बहुत जाता गुसा था क्योंकि prisoner की last walk इस sony की वज़े से बरबात हो गे उस पर बहुत गुसा हो गया था उसे बहुत मारता है सब गास ने मिलकर हैंक को रोक लिया अगली सुबह हैंक सौनी के पास आया उसे कहता है कि घर से निकल जाओ सौनी भी अब बहुत जाता गुसा था उसने अपनी गन निकाली वह हैंक को बहुत मारता है कहता है कि अब देखो कैसा लगता है सौनी ने हैंक से बूचा क्या तुम मुझे हेट करते हो हैंग की मदर सौनी को छोड़ कर चली गई थी और सौनी उसे उसकी याद दिलाता है तो इसी वज़े से हैंग ने का कि हाँ मैं तुम्हें हेट करता हूँ सौनी को बहुत बुरा लगा वो अपनी गन से खुद कुशी कर लेता है नेकसीन में हम देखते हैं कि लटीशा अपने जॉब पर गई थी पर हो हमेशा लेट हो जाती है क्योंकि अपने बेटे का उसे खैल रखना पड़ता है उसका बॉस इससे दंग आ चुका था इस वज़े से उसने उसे फायर कर दिया आज कर लटीशा को पैसों के बहुत प्रॉल्म थी अगर उसने पैसे नहीं लाए तो अपना घर भी खो सकती है इसके बाद हम देखते हैं इस सौनी का फ्यूनरल हुआ सौनी के ग्रैंड फादर कहते हैं कि वो वीक था उस ऐसा नहीं करना चाहिए था हैंग को बहुत बुरा रखता है जहाँ पर सौनी की डेथ हुई थी वहाँ से उसने बुलेट निकाली रात में वो फिर से आईसक्रीम खाने के ले गया उसके हमेशा की वेटर अभी हाँ नहीं थी तो इसके जगा अपर लटीशिया थी उसने इस जगा पर जॉब ले लिया था यह दोनों थोड़ी से फॉर्मल बाते गरते है और उसके बाद हैंग यहाँ से चला किया वो फिर उसी लड़की के पास आता है जिसके बास सौनी जाया करता था उस लड़की ने बुझा कि सौनी कैसा है सौनी की बात सुनकर हैंग बहुत ही जादा सैड हो गया वो वैसे ही वहाँ से चला जाता है अब वो यह जॉब नहीं कर सकता था हैंग ने रियलाइस किया कि जो जॉब वो और सौनी करते हैं यह बहुत ही घटिया है इसी जॉब की वज़े से सॉनी ने सोसाइड कर ली अब वोई जॉब नहीं करना जाता था तो इसे रिजाइन कर देता है ये बात जब उसने अपने फादर से कही तो कहते हैं तुने बहुत बड़ी गलती की तुम मुझे अपनी मदर की याद दिलाते हो हैंग की मदर भी उन्हें छोड़ कर चली गई थी हैंग पुछता है मैं मेरी मदर की तरह हो क्या गलत बात है उसके फादर कहते की नहीं तुमारे मदर की जाने के बाद मैंने बहुत मज़े किये थे पर अब हम देख सकते हैं कि हैंग के फादर अकेले है हैंग उन में अपने आपको देखता है उन जैसा उसे नहीं बनना वो पूरे टाउन पर घुमा और अपने लेक पेटूल पम बाई कर लेता है एक राद लटीशया की डूटी खतम हुई पर बाहर बहुत बारिश थी वो अपने एक कस्टमर की छटरी चुरा लेती है जब ये दोनों रस्ते से जा रहे थे तो किसे ने उसके बेटे को गाड़ी से उड़ा दिया शावेद वही गुंडे थे जिनकी अम्रेला उन्होंने ली थी रस्ते पर लटीशया लोगों की हेल्प मांगती है तुम उसे घर ले कर जाओ हैंग लटेशया से कहता है कि जिसने भी ये किया वो बचे का नहीं मैंने डिटेक्टिव से बात की और इसकी इन्वेस्टिकेशन वो करने वाले है लटेशया कहती है क्या वो सचमूच में करेंगे अमेरिका में ब्लैक लड़के के मर्डरर की कोई भी इन्वेस्टिकेशन नहीं करने वाला अगली दिन सौनी के फ्रेंड्स हैंग से मिलने के लिए आये हुए थे और सौनी के लिए उन्हें सौरी कहते है हैंग ने फर्स टाइप उनका नाम उनसे पूछा वो जब सिटी में जा रहा था तो लड़ीशा वाक करते करते अपने जॉब पर जा रही थी उसे लिफ्ट दे देता है हैंग ने घर आकर अपने फादर से का कि मैंने गैस टेशन बाई कर लिया है पर उसके फादर कोई सही नहीं लगता रावत में हैंग फिर से जहाँ पर लड़ीशा काम करती है वही पर आइसक्रीम खाने के लिए आया उसे कहता है कि शायद अब तुमारी शिफ्ट खतम होगी मैं तुम्हें घर पर ड्रॉप कर सकता हूँ ये मेरे घर की वेपरी है लड़ीशा भी इसके लिए मान गए उसे पुछती है कि उस दिन तुमने मुझे हेल्प क्यों की तुम रूके क्यों हैंग कहता है उस मुमेंट पर मैंने जादा कुछ सोचा नहीं मैं तुमारा दर समझ सकता हूँ अभी अभी मेरे बेटे की भी डेट हुई थी मैं एक अच्छा फादर नहीं बन पाया बोरो एक बहुत ही आइडियल बेटा था उसकी डेट के बाद मुझे लग रहा था इसे मैं सास ने ले पा रहा मैं बेट से भी निकल नी पाता था अंदर से तकलीफ होने लगती है लेटेशया ने उसे का क्या तुम अंदर आना चाहते हो ये दोनों फिर ट्रंक हो गए लेटेशया बहुत ही पेन में थी हैंग को पता था कि वो क्या फिल्ड करती है लेटेशया को भी कमफर्ट की जरूरत थी तो इस वजे से ये दोनों इंटिमेट हो गए सुबा जब हैंग घर पर आया तो रात में उसके फादर को जरा चोट आके ही थी वो अब आराम कर रहे थे आज कल वो अपना खैल रग नहीं पाते नेक्स डे हैंग सोनी की फ्रेंड्स के फादर के पास आया वो एक कराद चलाते थे वहाँ पर अपने गाड़ी का काम उसे दे दिया गाड़ी जब ठीक हो जाती है तो लटीशा के पास आया उसने गार उसे गिफ्ट दे दी वो गहता है वैसे भी मुझे इसका कोई भी यूज नहीं है वो अपने काम पर चल कर जाती थी और न्यू काम करने के लिए सेव कर रही थी पर हैंक उसे एक गिफ्ट कर देता है इन दोनों की रिलेशनशिप अच्छी तरीके से डेवलोप हो रही थी एक दिन लटीशा हैंक के लिए बहुत अच्छी सी हैड पाई करती है वो इसे गिफ्ट देने के लिए घर पर आई यहाँ पर हैंक के फादर थे वो उससे बुच्छते कि तुम कौन हो वो कहते हैं मैं हैंक की फ्रेंड हूँ फादर को यह बात अच्छी नहीं लगती वो कहते हैं जब मैं यंग था तो मुझे भी निग्रो लड़किया पसंद थी यह बोलना बहुत ही ओफेंसिव था और लड़ी श्याओ को इस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया वो यहाँ से जा रही थी हैंक भी घर वापस आया और उसे रोकने की कोशिश करता है पर वो मानती नहीं और यहाँ से चली जाती है इस बात से हैंक अपने फादर पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया वो वेसे भी अपनी फादर का ज़्यादा खैल रखनी पाता था तो एक उल्डे जोब में उन्होंने उसे एड्मिट कर दिया उसके फादर कहते हैं मैं इस तरीके से नहीं मनना चाहता हैक नें कहा कि मैं भी नहीं इसका मदलब है अगर अपनी फादर की बात तो मानता रहा तो वो भी उनकी तरह अकेला इपड़ेगा वो रात में लटीशा को मनाने के लिए क्या पर वो अब भी उससे बात नहीं कर रही थी अगले दिन उसने जो कैस्टेशन बाई किया था उसका नाम वो लड़ीशा दे देता है उसके फ्रेंड ने उसे पूछा कि लड़ीशा को ने तो उसने प्राउडली कहा कि मेरी गल्फरिंड नेकसिन में हम देखते है कि लड़ीशा के घर पर एक आफिसर आया हुआ था उसने बहुत दिनों से बैंक का लोन पे नहीं किया तो उसे अब घर से बाहर निकाल देते है लड़ीशा ने फिर हैंक को कॉल किया उसका सारा सामान हैंक अपने घर में रख देता है लेटिशा के बेटे की जो भी सामान था वो हैंग ने अपने बेटे के रूम में रखा वो उसे खहता है मुझे तुम्हारा हमेशा ख्याल रखना है यह दोनों फिर इंटिमेट हो गए आज रात हैंग को फिर से आइसक्रीम खाना था वो लेटिशा के लिए भी लेकर आने वा वो गुसा भी थी और हार्ट ब्रोकन भी जब हैंग आइसक्रीम लेकर वापस आया तो उसका गुसा शान्थ हो गया था वो से कहती है चलो हम पोर्ष में बैठते हैं हैंग ने अपने हाथों से उसे आइसक्रीम खिलाया जब दोनों एक दूसरे से मिले थे तो दोनों बहु से जुड़े हुए हैं जहां इमोशन से वहाँ पर हम एक दूसरे में डिफरेंस नहीं कर सकते उसे लेटिशिया मिली उसके वह बहुत प्यार में था लेटिशिया भी बात देख सकती हैं यह दोनों मिलकर अपनी आगी की लाइफ कंटिनू करते यह दोनों पोर्ष पर सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निम्रू के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये